हेलो फ्रेंट्स दिश जच पी शिंग वेलकम बैक स्मार्ट रावरी डे फ्रेंट्स इससे पहले मैंने थ्री पार्ट्स में 100 कोस्ट्स दे चुका हूं अब इसका बाद 101 यानि कि 101 से कोस्ट्स हम सुरू करते हैं तो फ्रेंट्स यह जो भी कोस्ट्स हैं हमारे यह हमारे समिध सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बैल आकन को प्रेस कीचे और वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक और सेयर जुरू करें थैंक यू तो मंत्री परशद का प्रधान प्रधान मंत्री होता है किन्तु मंत्री मंडल में क्या होता है मंत्री पर पड़शद से कम सदसे होते हैं या पिर बराबर होते हैं तो इसमें नहींत होती है नहींत होती है fij Sü. किसे महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है? राज जिस्रभा का सभापती को, महान्यायवादी को, महालेख परिक्षक को या फिर राजिपाल को. तो महाभियोग द्वारा किसको हटाया जा सकता है? महाभियोग द्वारा महालेखा परिक्षक को हटाया जा सकता है. नैस्टा की राष्टपती को उसके कारिकाल की समापती से पूरू है केवल महाभियोग प्रक्रिया से ही हटाया जा सकता है यहाँ महाभियोग प्रस्ताव संसत के किस सदन में रखा जा सकता है संसत के सन्यक्त बैठक में, लोक सभा में, संसत के किसी भी सदन में या फिर राज़ सभा में तो इस महाभियोग परिश्ताव है संसत के किस सदन में रखा जा सकता है तो इसको हम संसत के किसी भी सदन में रख सकते हैं answer, see the right answer कौन अपनी सेवा निर्वरत्ति के बाद भारत सरकार या किसी राज़ की सरकार के अधीन किसी लाब के पद पर पुनह निप्ति के लिए अपात्र हो जाता है तो लोक सभा का द्यक्ष, महन्यायवादिया फे नियंत्रक या मालेखा प्रिक्षक या माधिवक्ता तो इसमें आपको बता दें कि जो नियंत्रक मालेखा प्रिक्षक होता है वह अपात्र हो जाता है उपर राश्टपती को उसके पद एवं गोपनियता से सम्मंदित सपत निमलिकित में से कौन दिलवाता है राश्टपती, भारत का मुख्य नियाधीष, महानियावादी या फिर राश्टपती का अरश्टपती तो उपर राश्टपती को उसके पद और गोपनियता से सम्मंदित सपत राश्टपती दिलवाता है नेक्स कोश्चन है अनुच्छे 352 के तहट घोषित आपात की उद्घोषना के दोरान राश्टपती को निमलिकित में से कौन सा अधिकार प्राप्त नहीं होता वह मूल अधिकारों का निलंबन कर सकता है यह राजी सरकारों को कारेकारी एवं वित्ती कारियों से सम्मंदित बाध्यकारी निर्देश दे सकता है वह भारत की आकस्मिक निधी में से व्यकी अनुमति दे सकता है वह लोकसबा और राजसबा को भंग कर सकता है क्या राष्टपती सर्वोचे नियाले द्वारा दिये गए परामर्स को मानने के लिए बाद दिये है क्या राष्टपती सर्वोचे नियाले द्वारा दिये गए परामर्स को मानने के लिए बाद दिये है तो इसमें आंसर D, वह बाद नहीं है राश्टपती सासन का क्या परभाव नहीं पड़ता तो राश्टपती सासन का परभाव उच्छ नियाले के अधिकारों को राजिपाल सीमित कर सकेगा राजि का बजट संसत द्वारा पास किया जाएगा राजि का शासन राजिपाल और उसके सलहकारों द्वारा चलाया जाएगा राजि की विधान सबा निलंबित या भंग हो जाएगी तो इसमें आंसर A, उच्छ नियाले के अधिकारों को राजिपाल सीमित कर सकेगा Rाश्पति की अनुमती हेतु भेजे गए किसी विधायग पर राश्पति खब तक अपनी अनुमती देने के लिए बात दे है तो इसमें राश्पति समिधान ने कोई समय सीमा निश्चित नहीं की है नेक्स्ट है कि किसे सूची के विशियों पर राष्ट्रपती अध्यादिस जारी नहीं कर सकता तो इसमें राज सूची पर राज सूची के विशियों पर राष्ट्रपती अध्यादिस जारी नहीं कर सकता राज सूची यानि के आंसर B मंत्री मंडल की बैठकों की अधिक्चिता कौन करता है मंत्री मंडली ये सासन में दो प्रकार की करपालिका होती है एक नाममात्र की और एक वास्तविक इन दोनों का क्रमशह उत्तरदायत किश्के प्रती है तो इन दोनों का उत्तरदायत अनुक्तरदाई और समिधान के प्रती समिधान और संसद के प्रती अनुक्तरदाई और लोगसभा के प्रती या फिर जनता और संसद के प्रती तो इसमें अनुक्तरदाई और लोगसभा के प्रती आंसर सीज़ दा राइट आंसर नेक्स रोशन है कि क्या राष्ट्रपती राजिपाल को उसके पदावधी से पूर्व पदिचुद या किसी अनिराज में स्थानांतृत कर सकता है नहीं हाँ के वला पात्काल में या राज के मुख्यमंतरी का नोग पर तो वहां स्थानांतृत कर सकता है हाँ, फिरे कि किन आधारों पर राष्ट्रपती राज़िपाल को पदिश्चुत कर सकेगा? तो कदाचार, अर्शमर्थता, समिधान का उलंगन या राज़िपाल की पदिश्चुती की आधारों का समिधान में कोई उलेक नहीं किया गया है तो इसमें समिधान का उलंगन जो है उलंगन करने पर राजिपाल को बदचुत कर सकेगा Sorry friends इसमें समिधान का उलंगन नहीं ये wrong है राजिपाल की बदचुती के आधारों का शमिधान में कोई उलेख नहीं किया गया है Answer 4 किन आधारों पर राष्ट्रपती राजिपाल को पदेचित कर सकेगा राजिपाल की पदेचिती के आधानों का समिधान में कोई लेख नहीं किया गया है समिधान के अनुसार राष्ट्रपती को कौन सी सक्तियां प्राप्त है तो शम्मिधान के उन्सार राष्टपती को सामानिकालीन, आपातकालीन, सैने सक्तियां ये सभी सक्तियां उसको प्राप्त हैं उस इस्तिती में राष्टपती किसे प्रदानमंत्री निक्त करेगा जब लोकसभा में किसी भी दल को इसपष्ट बहुमत प्राप्त ना हो राजिसबा में बहुमत दल के नेता को संसद में बहुमत दल के नेता को या सबसे बड़ी पार्टी के नेता को या फिर अपने विवेक का प्रियोग कर उसे विक्ति को जिसे वा समझे कि उसे लोगसबा का समर्थन प्राप्त हो जाएगा तो answer is the right answer उस टाइम राष्ट्रपती अपने विवेक के प्रयोग कर उस विक्ति को जिसे वह समझे कि उसे लोगसवा कर समर्थन प्राप्त हो जाएगा वह उसे चुन सकता है, निक्त कर सकता है जिसे विक्ति का नाम प्रधान मंत्री ने न सुझाया हो, उसे विक्ति को क्या राष्ट्रपती मंत्री के पदपर निक्त कर सकता है, नहीं कर सकता है किसकी निक्ति राष्ट्रपती नहीं कर सकता, राजी लोक्षेवा आयोक के धक्ष की, उच्च न्यालेक या न्याधिश की, निर्वाचन आयोक की सदस्यों की या नियंत्रक एवं महालेखा परिक्ष की तो इसमें राजी लोक सेवा आयोक के अध्यक्ष की निवति राश्वति नहीं कर सकता